जी हां सभी को नमस्कार, नासुला नोलीज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है, दोस्तों, इंडिया करंट अफेर्स का आज का हमारा पहला कोश्चन, हाल ही में नाडा के महानी दिशक कोन बने हैं, तो हाल ही में सिधार्थ सिंग नाडा के नए महानी दिशक बन उधगातन किया है, तो यह किया है नरेंदर मोदी जी ने, हाल ही में नरेंदर मोदी जी के दवारा छटा राइसेना समवाद का उधगातन किया गया है, अब यह राइसेना कहा है, जो अपना संसद भवन है, आप जानते ही अच्छी तरे, पूरा राइसेना हिल्स के उपर बसा हुआ है। रायसेनर डायलोग के छटे संस्क्रण की थीम क्या रखे गई थी। स बार इसके छटे संस्क्रण की थीम रखे गई थी। याद करना आपका काम है। Next, हाल ही में बारत के ले मुख्य है चुनाव आयुकत कौन बने है। सुशिल चंद्रा इस question को हम repeated back to back लेके आएं दुबारा region याद करना ओके सुशिल चंद्राजी बन गए हैं कौन से नमबर के 24 वी नमबर के next और इनसे पहले कौन थे इनसे पहले कौन थे सुनील अरोडा जी next हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मास्क अभियान शुरू किया है तो मास्क अभियान ओडिसा के मुख्यमंत्री के तवारा शुरू किया गया है उडिशा राजदानी क्या है पुनेश्वर मुखमंतरी कौन है नवीन पतनायक और यहां के गवर्णर को रहे गणेशी लाल इसके अलावा कब बना थे उडिशा 26 जनवरी 1950 को नेक्स्ट अम्बेडगर जैनती हाल ही में 14 अपरेल को मनाई गई 2021 में यह कौनशी जैनती थी दोस्तो यह थी 130 जैनती अम्बेडगर जी की 130 जैनती इनका जैनम कब हुआ था 14 अपरेल 1801 में को कब हुआ 14 अपरेल 1801 में को ओके डॉक्टर अम्बेडगर को भारते सविधान के पिता यानिकि मुख्यवास्तुकर के रूप में जाना जाता है आप सभी इस चीज़ से अच्छे तरह वाकिफ हैं दोस्तों वह सवतंतरता के बाद देश के पहले कानून और न्याय मंत्री भी थे कौन थे डॉक्टर भीम राव अम्बेडगर जी नेक्स्ट डॉक्टर भीम को मरनो प्रांत 1990 में देश के सर्वोच न्यागरिक सम्मान कौन सा भारत रतन से सम्मानित किया गया था बहुत लेट कर दिया नेक्स्ट हाल ही में किस देश में भारत के उच्चायोग दुआरा संस्किर्थ सिक्षन एप लेटिल गुरू को लॉंच किया गया है बंगला देश में कहां पर बंगला देश राधानी क्या है डाका कब सवतंतर हुआ 26 मार्ज 1971 को यहां के परदानमंत्री कौन है सेख हसीना और प्रेजडेंट अब्दुल हामेद नेक्स्ट हाल ही में भारत सरकार ने किस देश की COVID-19 स्पूतनिक 5 के उप्योग को मंजूरी दे दिया है रसिया रसिया की है यह स्पूतनिक 5 COVID-19 से सम्मदित डोज नेक्स्ट हाल ही में किस देश के किरकेटर खिलाडी केन विलियमसन को सर रिचर्ड हैडली पुरुषकार से सम्मानित किया गया है तो यह है न्यूजिलेंड के खिलाडी है कौन केन विलियमसन वर्ल्ड कप तो आपको यादी होगा हिला दिया था इसने सबको यह वही केन विलियमसन है न्यूजिलेंड की केपिल क्या है विलिंग्टन और करंसी क्या है न्यूजिलेंड डोलर किस राजे सरकार ने जहां जोगी वही मकान योजना सुरू की है दिल्ली ने किसने दिल्ली ने ये ऐसे ही काम करेंगे, ओके दिल्ली की राजधानी क्या है, दिल्ली की राजधानी ये नियो देली, और ये कारवाई किस ने की है भाई, ये है अरिंद केजरिवाल की सोच है, जहां जोगी वही मकान, भाई किस के लिए मकान बनाओगे, सब कुछ फुरी में बाट दोगे, देशक तो बरबाद ऐसी हो जाएगा, ठीक है, ओके, गवर्नर को ने, अनिल बैजल, और कब दिल्ली, देखो, दिल्ली को 69th Amendment, 1921 में के तहत, NCR का दर्जा मिला था, दोस्तो, किसका, NCR का दर्जा का मिला, 1921 में, 1911 में दिल्ली को राजधानी बनाने की गोशना हुई थी, 1912 में दिल्ली राजधानी बन गई थे, और 1921 में में इसको राष्टे राजधानी छेत्र घोशित कर दिया गया था, Next, किस कंपनी ने Nuance Communication का अधिगरण कर लिया है, तो Nuance Communication का अधिगरण Microsoft कंपनी ने किया है, Microsoft कंपनी के CEO को ने, सत्य नडेला, और Headquarter कहां है, इसका Headquarter है, Redmond Washington United States में, इसके लाबा, Microsoft की स्थापना कभी, 4 अपरेल 1975 को, Next, किस ने आहर करांती आंधुरन की शुरुआत किया है, डॉक्टर हर्षवर्धन शिंग ने, डॉक्टर हर्षवर्धन शिंग ने आहर करांती आंधुरन की शुरुआत किया है, कौन है दोस्तो, हमारे केंद्रिय स्वास्थे मंद्री है, दोस्तों यहाँ पर हमारा आज का कर्रेंट अफेर से मावत होता है ओके थैंक यू जय हिन जय भारत बंदे मातरम आपका दिन शुब रहे